एकता समाचार और एकता चैरिटेबल ट्रस्ट के सौजन्य से आज सागवाड़ा थाना परिसर उप कारागृह एवं उपखंड कार्यालय में सीमेंट की बेंच लगाई गई। सागवाड़ा उपखंड अधिकारी श्रवण कुमार राठौड़, जेलर जयकिशन उपाध्याय तथा थाना अधिकारी प्रभुलाल ने ट्रस्ट के इस पुनीत कार्य की सराहना की। इस अवसर पर एकता चेरीटेबल ट्रस्ट गुजरात के अध्यक्ष ध्रुव बापू, एकता समाचार निदेशक शेख राजू भाई बर्तन वाला, प्रदीप गामोठ, जयंतीलाल कटारा, अनीता पंड्या, कमलेश्वरी, दलीचंद बुनकर, यशवंत गवारिया, जगदीश मोची, कान्ति लाल खटीक, समद शेख़ सहित कई नगरवासी उपस्थित रहे।
आज हम खड़े हैं डूंगरपुर जिले के उपखंड क्षेत्र, यहाँ एकता चैरिटेबल ट्रस्ट और एकता समाचार के माध्यम से एक कुर्सी रखी गई है। इसके पूर्व में जेल परिसर में रखी गई और थाना परिसर में रखी गई। इसी बीच हमारे उपखंड अधिकारी साहब, एसडीएम साहब हमारे बीच है, युवा सेना के अध्यक्ष हमारे और एकता चैरिटेबल ट्रस्ट के राष्ट्रीय अध्यक्ष ध्रुव बापू हमारे बीच है, चेयरमैन साहब हमारे बद्रीनारायण जी हमारे बीच है और जयंती भाई कटारा और जैन साहब हमारे बीच है। बद्रीनारायण जी, एकता समाचार और एकता चैरिटेबल के तरफ से आज 20 कुर्सियों का रखने का हमने लक्ष्य रखा है, बताइए।
एकता चैरिटेबल ट्रस्ट और एकता समाचार को बहुत बहुत धन्यवाद है कि समाचारों के साथ साथ में इस प्रकार का सोशल एक्टिविटीज़ भी आप एक आम जनता के हित में करते हैं और जो जो भी राजकीय उपक्रम हैं या मंदिर हैं या अंध ट्रस्ट हैं, यहाँ पर एक लोगों को बैठने के लिए आप एक एक सुंदर व्यवस्था एक सीमेंट की एक कुर्सी लगा करके कर रहे हैं। ये भी एक, एक बहुत ही शानदार काम है और इस प्रकार के काम एक वो एकता समाचार के द्वारा आयोजित हो रहे हैं। इस ट्रस्ट को एक वो बहुत बहुत धन्यवाद है।
हमारे बीच ध्रुव बापू जो गुजरात क्षेत्र से आए हैं, सर बताइए आपके संस्था के द्वारा क्या-क्या कार्यक्रम होते हैं और क्या-क्या हो रहा है, बताइए।
नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। तो देखिए, ऐसे तो राजस्थान में कांटेक्ट हुआ हमारे एकता समाचार के माध्यम से, राजू भाई के माध्यम से। तो इधर मैं दिखाऊं कि आगे महिलाओं के लिए समूह शादी जो मैं गुजरात में करवा रहा हूं, वो मैं आने वाले साल और अगले साल इधर राजस्थान के अंदर हमारे जो आदिवासी समाज और सभी समाज की स्थिति है तो समूह शादी इधर भी और समूह समाज की करवाए। ऐसे मैं गुजरात से छोड़कर मैं इधर राजस्थान की जनता को लाभ मिले, ऐसा मैं आने वाले कल का आयोजन कर रहा हूँ। मैं समूह शादी से लेकर सब कुछ जो सेवा का कार्य है इधर हम करेंगे, नोटबुक वितरण है जैसा सब कुछ कार्यक्रम इधर राजस्थान में भी करेंगे बच्चों के साथ।
बहुत बहुत
और अच्छा लगा कि राजस्थान के अंदर बहुत अच्छा ओवरऑल प्यार भी मिल रहा है, जैसे अधिकारीगण अभी जेलर साहब ने और सभी जगह पे अधिकारी और राजस्थान की पब्लिक डूंगरपुर की बहुत अच्छे और अच्छे नेक इंसान है। तो इधर हम जितना भी बन सके मैं मेरी ओर से, मेरी संस्था की ओर से सेवा का प्रयत्न करता रहूँगा।
ठीक।
हमारे उपखंड अधिकारी साहब हमारे बीच है। सर, आज एक नेक काम हो रहा है आपके क्षेत्र में।
एकता चैरिटेबल ट्रस्ट के द्वारा जिस प्रकार के ये सामाजिक कार्यक्रम किए जा रहे हैं और एनजीओ के माध्यम से जगह जगह पर जो धार्मिक और जो सरकारी बिल्डिंगों में जिस प्रकार से आम जन के बैठने की व्यवस्था में सहयोग किया जा रहा है, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और चाहते हैं कि संस्था इसी प्रकार से जनहित से संबंधित सुविधाओं को करें ताकि जो है जनता को इसका बेनिफिट मिल सके और संस्था अपना काम करने में सफल। धन्यवाद।
एकता चैरिटेबल ट्रस्ट और एकता समाचार के सानिध्य में आज सागवाड़ा नगर के सार्वजनिक जगहों पे 25 से 40 ये चेहरों का जो सहयोग किया है, ऐसे हमारे बीच में गुजरात से पधारे ध्रुव बापू और <clears throat> एकता समाचार के हमारे शेख राजू भाई बर्तन वाले, कारागृह के हमारे जेलर साहब परम आदरणीय उपाध्याय जी, एससी मोर्चा के जिला अध्यक्ष दलीचंद जी बुनकर और ये जितने भी आप देख रहे हो समाज सेवी हैं सभी, सबने आकर के आज इस कारागृह में दो कार्यक्रम किए। एक तो सभी कैदियों को रक्षाबंधन के उपलक्ष्य में सभी को उन्होंने राखियाँ बांधी और सबके मुंह मीठा कराया। और आगे दूसरा कार्यक्रम था कि कारागृह में दो चेहरे उनकी तरफ से गिफ्ट करी गई है। हम सबकी तरफ से धन्यवाद और आभार ज्ञापित करते हैं। मैं हमारे राजू भाई से निवेदन करता हूं कि आपके दिमाग में विचार कब आया और आपने सागवाड़ा को ही क्यों चुना इस प्रकार के सहयोग के लिए, श्री राजू भाई बर्तन वाले।
सभी को धन्यवाद। हमारे इस कार्यक्रम में आपने सभी ने शिरकत की, सबने आपका समय दिया। मैं एकता समाचार के माध्यम से हमारे छोटे मोटे एक समाचार चलाते हैं, उसके ज़रिए हमने एक समाचार चलाया था, भाई जयंती भाई के पास चालीस गाय है। उस चालीस चालीस गायों को चारे की कमी थी, भूखी मर रही थी क्योंकि उनको कोई सहयोग नहीं था। तो हमने एक छोटा सा एक समाचार चलाया, उस समाचार को हमारे ध्रुव बापू ने देखा। ध्रुव बापू ने देखकर मेरे को फ़ोन किया कि भाई आपके समाचार में मैंने देखा है कि कहाँ चालीस गाय भूखी मर रही है। मैंने कहा कि हमारा डोला गांव है जो ठाकेड़ा के पास है। तो बापू ने एक आइसर भर के एक लाख रुपए की चार यहाँ से 400 किलोमीटर दूर से लेकर आए और जयंती भाई को भेंट की उन्होंने। जब से हमारा एक संबंध बना हुआ है, हम यहाँ पे आए थे तो यहाँ पे जेलर साहब ने भी बताए थे कि यहाँ पे आप लोग मिलने के लिए बंदियों को आते हैं तो उनको बैठने के लिए कोई सुविधा नहीं है, वो खड़े रहते हैं। तो उनके लिए भी हमने घोषणा करी थी कि दो यहाँ पे हम कुर्सियाँ देंगे, वो भी हमने आज दे दी और दो कुर्सी हमने जो है वो थाने में रखी और एक एस डी एम ऑफिस में, और चालीस के करीब करीब हम एक कुर्सी बना रहे हैं जो हर मंदिरों में और ऐसे स्थानों पे जहाँ जिनके घुटनों में दर्द होता है वो नीचे बैठ नहीं सकते, उनके बैठने के लिए हमने एक बीड़ा उठाया है कि ऐसे लोगों के लिए हम हर जगह सुविधा करेंगे। स्कूल कहो या मंदिर कहो या किसी भी ऐसी सार्वजनिक जगह कहो जहाँ ज़रूरतमंद है लोगों को, उनको हम ये भेंट करेंगे। इसी बीच हमारे एकता समाचार के, हमारे राजस्थान के हमारे वकील साहब जो हमारे एकता समाचार से जुड़े हुए हैं और हमारा पूरा सहयोग करते हैं, चंद्रशेखर जी। चंद्रशेखर जी पहले तो बताइए आप।
सबसे पहले तो मैं एकता समाचार को बहुत बहुत धन्यवाद और आभार व्यक्त करता हूँ कि सेवा के कार्यों में आप आगे से आगे अग्रणी रहते हैं और निश्चित रूप से आपने जो एक कदम आज बढ़ाया है सेवा के क्षेत्र में, बहुत ही अनुकरणीय है, प्रेरणा का स्रोत है सभी के लिए। और ध्रुव बापू जो हमारे हमेशा निश्चित रूप से मैं कह सकता हूँ कि जहाँ कहीं भी उनको आवश्यकता लगती है कि यहाँ पर सेवा की आवश्यकता है, तुरंत वो आ जाते हैं। और निश्चित आज जो है यहाँ पर जेल में भी उन्होंने दो कुर्सियाँ रखी, पुलिस थाने में और एसडीएम कार्यालय में कुर्सियाँ रखी। और ये कुर्सियाँ निश्चित रूप से लोगों को जो दूर दराज से गाँवों से आते हैं उनको बैठने के लिए एक जगह होनी चाहिए, तो उनको एक जगह की मुहैया जो है उन्होंने कराई है। मैं ऐसे अवसर पर आपको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। किसी ने कहा भी है कि पूजा के लिए, सेवा के लिए जो हाथ उठते हैं वो पूजा के लिए उठे हुए हाथों से भी ज़्यादा पवित्र होते हैं। तो आज आपने ऐसा पवित्र और एक नेक काम किया है। और आज हमारी बहनें आई हैं, आज उन्होंने सभी कैदियों को भी रक्षा सूत्र बांधा है और ऐसे प्रेरणा का काम किया है कि उन कैदियों को भी एक उत्साहवर्धन हो कि हम नेक कार्य में, अच्छे कार्य में चलें। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा पुण्य का कार्य किया है इन्होंने। हमारे जयंतीलाल जी जो कि पंचायत समिति सदस्य हैं और पशुओं के लिए चारा उपलब्ध करा करके और ये एक नेक काम करते हैं। तो आप सभी जो हमारे यहाँ पर उप, आज उपस्थित हुए हैं अपना समय निकाल करके, उनका मैं हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ और परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ रहें, दीर्घायु रहें और ऐसे ही नेक और पवित्र काम करते हुए मानवता के लिए एक अच्छा अनुकरणीय काम करें। धन्यवाद। जय भारत।
जय इसी बीच हमारे अनीता जी पंड्या हमारे बीच है, जो आज बंदियों को राखी बांधी है। इन्होंने इनका हर साल जो कार्य करते हैं कमलेश्वरी देवी, और ये हम अक्सर देखते आते थे पिछले दो से पाँच साल से ये यहाँ पे आते थे। आज इनके साथ हमें भी इनके बीच रहने का मौका मिला। बहन बताइए, आप ये कब से शुरू कर रहे हो?
पिछले दस सालों से हम पुलिस थाना, एसडीएम ऑफिस और कारागृह में हर साल रक्षा बंधन पे हम रक्षा सूत्र बाँध के भाइयों की सुरक्षा को लेके ये कार्यक्रम करते हैं। लेकिन इस बार हमने सिर्फ कारागृह को चुना समय एवं परिस्थिति के अनुसार, और जो कारागृह में बंदी हैं उनको भी यह आश्वस्त करवाए, उन्होंने भी हमें आश्वस्त कराया कि आगे से हम ऐसी कोई गलतियाँ नहीं करें। और जिस परिवार से बहुत दूर आज कहीं गलतियों के कारण कारागृह में बैठे हुए, उनके भी मन में हर्ष हुआ कि हमें कोई रक्षा सूत्र बांधने हमारे तक पहुँचा है। और महिला मोर्चा में समय समय पे जहाँ जहाँ जैसी जैसी आवश्यकता हुई वैसे वैसे महिला मोर्चा ने अपना काम किया है। आज सनातन धर्म की ओर एक कदम और अग्रसर हुआ है। इसी प्रकार तीज त्योहारों पे कहीं ना कहीं बेसहारा लोगों के साथ भी मनाते हुए हम जाते हैं, कहीं निचली बस्तियों में कभी-कभी जाते हैं। इसी प्रकार रक्षाबंधन का उत्सव तो हम हमेशा से ही कारागृह और यहाँ पे थाने में ही मनाते हैं। और इसी बार इस क्रम में ही आज ये कार्यक्रम हमने यहाँ पे तय किया था। साथ ही हमें सूचना मिली कि एकता फाउंडेशन द्वारा भी कोई बेंच यहाँ पे भेंट की गई और वो कार्यक्रम भी आज तय था। तो ये एक इत्तेफाक हो या भगवान की तो हमारा सामूहिक कार्यक्रम हुआ। आप सबको तहे दिल से धन्यवाद।
इसी बीच हमारे जिलाध्यक्ष हमारे बीच है एससी मोर्चा से दलीचंद जी बुनकर साहब। बुनकर साहब, आप भी हर कार्यक्रम में बढ़ चढ़ कर हिस्से लेते हो, आज भी आप इस पर कार्यक्रम में आए हो।
सबसे पहले मैं राजू भाई को बहुत बहुत धन्यवाद देना देना चाहता हूँ कि एकता समाज के माध्यम से गली मोहल्ले और हर जगह पे सेवा के माध्यम से हो चाहे न्यूज़ के माध्यम से, आप सभी को धन्यवाद। सबसे पहले आज उप जिला कारा कारागार में आज रक्षा सूत्र पवित्र जो बंधन भाई बहन का जो अटूट रिश्ता होता है उसको लेकर हमारी महिला मोर्चा एससी मोर्चा के सानिध्य में आज रक्षाबंधन बंदियों को रक्षा सूत्र बांधकर उनको एहसास दिलाएगा। वास्तव में जेल में भी हमारे जो भाई बेटे हैं उनको सही मार्गदर्शन मिले ऐसा। और साथ ही मैं जो ट्रस्ट है जो एकता, तो उन्होंने भी आज बेंच और जो चेयर भेंट किए उसको उसके लिए आप सभी को साधुवाद धन्यवाद ज्ञापित करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।
बहुत से ऐसे भाई है जहाँ बहनों को बहनों का रक्षा सूत्र नहीं मिलता है। इसी रक्षा सूत्र बांधने के लिए कमलेश्वरी देवी हर समय अपनी बहनों को लेकर आती है, आज भी हमारे बीच है। कमलेश्वरी जी, पहले तो सनातन धर्म में आप सबसे अव्वल रहती है और बताइए, आज भी आपने यहाँ पे कार्यक्रम में आप आए, सबका बंधन आपने बांधा।
आप सभी का बहुत बहुत आभार जो अल्प निवेदन पे और यहाँ पे उपस्थित हुए। मेरा लक्ष्य एक ही रहता है कि कोई भी भाई, कोई भी बहन ये नहीं चाहती कि उसका भाई कोई अनैतिक कार्य में रहे या देश की प्रगति में कहीं उसका रुकावट हो। मैं यही चाहती हूँ सभी भाइयों की यही बंधन हमेशा आज से दस साल पहले से ही मैं करवा रही हूँ ये प्रोग्राम। मेरा एक ही लक्ष्य रहता है कि दोबारा मैं जब आऊँ यहाँ पे रक्षा सूत्र बांधने के लिए तो भाई ना दिखें और वो कहीं ऊंचाई पे जाएं, कहीं उनका लक्ष्य ऐसा रहे कि हम हम बहनें यही उनसे आश्वस्त लेके जाती हैं, यहाँ से यही वचन लेके जाती हैं कि आप आगे बढ़ें, आपके आगे बढ़ने पे ही बहन आपके जो उसका उपहार होता है वही मिलता है, जो हमें बहुत ही हर्ष का विषय होता है। और आज जो सामूहिक रूप से जो कार्यक्रम हुआ और जो ध्रुव बापू जो बा गुजरात से आए हैं, उनके उनका तहे दिल से आभार प्रकट करती हूँ कि इन्होंने हमारे यहाँ क्षेत्र में एक जो सेवा के भाव से यहाँ बेंचें जो प्रदान की और आज हर सेवा के कार्य के लिए उपस्थित हैं। मैं उनका तहे दिल से पुनः आभार प्रकट करती हूँ और मैं सभी बहनों से भी बहुत बहुत आभार प्रकट करती हूँ कि वे हर समय हर भाई को यही वचन लें उनसे कि हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें आपकी प्रगति चाहिए और देश के साथ जुड़े होने चाहिए और देश की संस्कृति में ढल जाने चाहिए। देश की संस्कृति, अपना देश विश्व गुरु के स्तर पर जाए और इसमें ऐसा कोई कार्य न हो कि जो देश की प्रगति को रोक दे। वंदे मातरम।
आज ऐसी बहनें भी हमारे बीच है राजस्थान के अंदर जो ज्वाला की तरह भड़कती भी है, चमकती भी है। इसी कार्यक्रम में हमारे समद भाई जो गलियाकोट का काम हमारा देखते हैं हमारे बीच है। समद भाई, पहले तो एकता समाचार में आप आए हो, बताइए।
बहुत बहुत धन्यवाद एकता समाचार का। और गुजरात से पधारे हुए ध्रुव साहब वो भी पधारे हैं और अपने वकील साहब हैं और अपने नारी शक्ति सभी यहाँ पधारे हैं। बहुत अच्छा एक नेक काम हो रहा है इधर। और इस इस अपने क्षेत्र में जो इस तरह से बेंच वगैरह या जो भी सुविधा इस तरह से ध्रुव बापू के द्वारा दी गई है, एक सराहनीय है। मैं और संस्था के द्वारा इनका तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। और इसी तरह से ये इस क्षेत्र में और भी आगे काम होते रहें और हम सब मिल के काम करें। और एक बार एकता समाचार को और धन्यवाद देता हूँ। धन्यवाद।
जो गुजरात 400 किलोमीटर दूर से हमारे बीच आए हैं ध्रुव बापू। ध्रुव बापू एक ऐसा नाम है जो गुजरात के अंदर इन्होंने एक गौ माता का मंदिर बना रहे हैं ये, क्योंकि हिंदुस्तान में कहीं भी गौ माता का मंदिर नहीं है, मगर गौ प्रेमी भी है ये और हिंदू युवा सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हमारे बीच है। बापू, पहले तो एकता समाचार में आपका स्वागत है। आप यहाँ पे आए बहनों के साथ, आज आपको रहने का मौका मिला, बताइए।
जय हिंद, जय भारत। और सभी को अत्र उपस्थित जेलर साहब और जो सागवाड़ा जेल में जो कार्यक्रम रखा गया है और सभी कार्यक्रम में जो पवित्र कार्यक्रम मुझे लगा कि भाई बहन की रक्षा सूत्र का, तो इस कार्यक्रम में जो मुझे मौजूदगी मिली कि कोई संपर्क नहीं था, कुछ भी नहीं, पर अचानक से कि इधर आके पता चला कि रक्षा सूत्र कार्यक्रम में मुझे शामिल होना है, तो मुझे बहुत खुशी हुई ये बात जान के कि हमारे हिंदू तत्वों में भी सक्रिय बहन जो एडवोकेट है और इधर जेल में सभी जो जितने कारावास में जितने कैदी है उन सब के लिए जो अच्छाई के लिए जो उन्होंने चीज़ वहाँ पे बोली, तो उनके लिए मैं बहुत दिल से स्वागत करूँगा कि हमारे कोई भी समस्त भारत के हमारे हर एक नागरिक को कि अपना अच्छा कर्म करे, अपना अच्छा धर्म से अपना कर्म जुड़ा रखे और सेवा का लक्ष्य बनाए रखे और अपने परिवार पे अपने घर पे ध्यान दे। और सभी को मेरे बाहर को भी जो मेरे युवान भाई बहन हैं उनको भी मेरा नम्र विनती है कि आप एक संस्कारी बने और एक सावचेत बने और आगे ज़िंदगी जिए अपनी और एक अच्छी तरीके से अपना जीवन गुजारे। और ऐसी अभी आप देख रहे हो कि ज़माना बहुत आगे तेज़ी से बढ़ रहा है, इसमें आप क्रिमिनल में नहीं बढ़े पर लेकिन आप आगे बढ़े अपने भविष्य के लिए, अपने फैमिली के लिए और कुछ अपना अच्छा कार्य करें, ऐसी मेरी शुभकामना है। और आप सभी का तहे दिल से स्वागत है कि आप सबने मेरा स्वागत किया, तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, आप यहाँ राजस्थान आए, कैसे आए, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
हाँ, मैं इधर जो मेरा संपर्क हुआ था, मैं यूट्यूब देख रहा था, ऐसे ज़्यादातर दिखने की आदत नहीं है, लेकिन लिंक आया और गौ माता का था तो लिंक ओपन किया, तो इसमें एकता समाचार के दौरान चलाए गए गौ माता के लिए घास चारे का समाचार था, तो मैंने लिंक ओपन करके हिस्ट्री में गया, फिर उसमें कॉन्टैक्ट कर लिखा था राजू भाई, तो राजू भाई को मैंने सीधा कॉल किया, संपर्क किया, तो उन्होंने मुझे पूरी कहानी बताई। तो फिर मैंने सोचा कि चलो भाई वहाँ पे ज़रूरत है कि बिना ट्रस्ट की गौशाला चल रही है, ऐसी गौशाला ट्रस्टी मंडल में इस भारत में करोड़ों चल रही है, जो पैसे खाने वाली गौशाला है। लेकिन जो जयंती भाई है जो बिना ट्रस्टी गौशाला चला रहे हैं, तो फिर वहाँ से हमारा संपर्क हुआ, फिर मिलना हुआ, इधर आया मैं तो बहुत अच्छा इन्होंने पधारो मोरे देश पे राजस्थान पे बहुत बड़ा कार्यक्रम रख के मेरा स्वागत किया था जयंती भाई ने। तो इस तरह से हमारा संपर्क हुआ था और आज इधर तक पहुँचा है और कल आगे तक भी पहुँचे, राजस्थान और गुजरात का नाता आगे बढ़े, ऐसी मेरी और सी इच्छा है।
ध्रुव बापू, आपका राजस्थान में और आगे का क्या कार्यक्रम का आयोजन आप कर रहे हो, आपने जो बताया उसके बारे में।
अ, मैं राजस्थान के अंदर जो भी महिलाओं के लिए देख रहा हूँ कि आदिवासी एसटी समाज में बहुत पढ़ाई लिखाई से लेकर सभी तरह से समस्या है। तो गुजरात में जैसे मेरी महिला हेल्पलाइन, मेरी खुद की एक गाड़ी मैंने मेरे ट्रस्ट की कार रखी है, तो ऐसी मैं आने वाले समय में एक राजस्थान में कार्यालय भी खुलवाऊंगा और इधर एक मेरी खुद की कार गाड़ी यानी कि महिला हेल्पलाइन नंबर भी इधर जारी करके मैं रखूँगा। इधर की सरकार से विनती करके, तो कोई भी महिला हो जो पीड़ित हो, जो कुछ भी हो या पढ़ाई लिखाई वाली बच्ची हो, यदि रात्रि के समय पर उनको कोई गाड़ी बाड़ी ना मिले तो इस महिला हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करे, अपना आधार कार्ड आईडी प्रूफ एवं लोकेशन भेजे तो मेरी कार उनको उनके घर तक पहुंचाएगी। ये मैं सुविधा आने वाले समय में भेंट करूंगा कार।
बहुत बड़ी बात कही हमारे ध्रुव बापू ने। इसी बीच हमारे को इस कार्यक्रम का आयोजन करने के लिए हमें अनुमति दी और इन्होंने जो मांग रखी थी वो भी हमने पूरी की। उसके लिए हमारे जेलर साहब हमारे बीच है। जेलर साहब, पहले तो एकता समाचार में स्वागत है आपका।
आज एकता चैरिटेबल ट्रस्ट द्वारा कारागृह में चेहरे भेंट की गई। राजू भाई को और ध्रुव बापू को पहले एक बार आए थे, उनको बताया गया था कि यहाँ पर बंदी चित्तौड़ से बांसवाड़ा, उदयपुर, सलूम्बर से हैं, तो परिजन बहुत दूर से आते हैं, सुबह आ जाते हैं, मुलाकात का समय लेट होता है, तो बैठने की कोई व्यवस्था नहीं थी। तो उनको बताया गया और उन्होंने 10 या 15 दिन के अंदर अंदर चेहरे यहाँ रख दी, तो उनको तहे दिल से आभार। और ऐसे कार्य हमेशा करते रहें जिससे लोगों का भला हो। और आज बहनें भी यहाँ आई, उन्होंने रक्षा सूत्र बांधे। बंदी बहुत सारे ऐसे हैं जैसे अंदर आपने देखे भी होंगे कि जिनके बहनें नहीं आ, आ पाई, किसी कारणवश नहीं आ पाई होंगी, तो आज उनको राखी बांध कर तो वो उनका मन भी प्रफुल्लित हुआ, तो उसके लिए भी आभार। मानव मात्र की खुशी हुई कि भाई रक्षा सूत्र सभी के कलाई में रहे, तो ये संकल्प पूरा हुआ। तो आप सभी का आभार और इसी तरह कार्यक्रम में आप पधारते रहें, इसके लिए धन्यवाद।
अब आभार की रस्म हमारे जयंती भाई जो हमारे इस कार्यक्रम के जन्ना दादा है।
भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे। आज उप कारागृह में जो ये कार्यक्रम रखा गया, जो ये बहना एक भारत की नारी, राष्ट्र की नारी, इस धरती की नारी, जो ऐसे दुखी लोगों को ढूंढ करके, दुखी लोगों को ढूंढ करके कहा मुझे रक्षा कहाँ बांधनी है, उसको कहते हैं बहना। वो कहते हैं भारत की नारी। ऐसी नारियों को मेरी भारत माता की ओर से सत सत कोटि कोटि मेरा नमन हो। पहले तो इस कारागार में ऐसे व्यक्तियों को मैं कहना चाहता हूँ कि आप सत्य काम करें। जैसे आज एक मेरे पास में भी चालीस पिस्तालीस गायें हैं, मैं गौ माता की सेवा करता हूँ आज, तो वही इस गौ की ताकत है जो आज मेरे राष्ट्रवादी ध्रुव बापू को गुजरात से यहाँ लाने की वो गौ माता में वो ताकत है। उनकी घास के चारा के लिए वो गौ तरस रही थी, तो मैंने वही राजू भाई साहब को एकता समाचार में वो मैंने फोटो डलवाया था। और उस समय उस गौ माता की वो ताकत है, भारत की धरती के ऊपर, विश्व की धरती के ऊपर गौ माता में वो ताकत है कि जो ध्रुव बापू को ला करके आज यहाँ कारागार में, पुलिस चौकी में, एडीएम कार्यालय में जो धर्म के लिए जो ऐसे लोग आकर के बैठते हैं, उन लोगों के वहाँ पर बैठक की व्यवस्था की, ऐसे सच्चे कार्य में अगर ध्रुव बापू जैसे गुजरात से आकर के यहाँ करते हैं, तो क्या राजस्थान में और लोग कोई साथ दे करके ऐसा कोई काम करके अपने राष्ट्र के लिए, देश के लिए, भारत माता के लिए, अपने देश देश के लिए काम नहीं कर सकते हैं क्या? इसलिए मैं तो हर व्यक्ति को कहता हूँ कि आगे आएँ, राष्ट्र के लिए आए, देश के लिए आए, भारत माता के लिए आए और सच्चे कार्य में बहन बहनों की रक्षा करें और अधिक से अधिक गौ माता की रक्षा करें। सागवाड़ा में जैसे मैं जब भी निकलता हूँ, जब भी आता हूँ, तो मुझे गौ माता रोडों पे बैठती हैं, तो कोई कोई आ करके एक्सीडेंट कर लेते हैं। उन एक्सीडेंटों में फिर ले जा करके गाय को वहाँ जा करके गौशाला में शिफ्ट करते हैं। हो सकता है मैं मेरा ये कहना है कि डूंगरपुर ज़िले में जहाँ पर ऐसे शहर हैं, बाजार है, गाँव हैं, वहाँ पर ऐसी भटकी हुई गौ माता है, उनको अगर सरकार ऐसी मांग करे कि ऐसी जगह पे जगह अलॉट करें और ऐसे युवा साथ आए कि उन गौ की सेवा कर सके, जैसे मेरे जैसे। आज मैं खुद कह रहा हूँ कि मैं गौशाला की, मेरे पास में बिना टेस्ट से मैं आज इतनी गौ की मैं सेवा करता हूँ, तो क्या आप लोग नहीं कर सकते हो? इसलिए गौ जो गायें हैं वो यहाँ रोडों पे बैठी रहती हैं और आने जाने वाले के लिए कोई एक्सीडेंट करके निकल जाता है और गौ माता को लग जाता है। इसलिए मैं आपसे हर व्हीकल वाले को भी कहता हूँ कि गौ माता को ध्यान दें और अधिक से अधिक ऐसी गौ माता को ध्यान दें और इन गौओं की रक्षा के लिए आगे आएँ। जय जय गौ माता की, भारत माता की जय।